बैजनात के पंडोल रोड में 2 सितंबर से 12 सितंबर तक चलने बाले गनेश उत्सप का बड़े भबे तरीके से सुबारम हुआ बैजनात के मुखे सडक से 500 मीटर तक पंडोल रोड को रंग बिरंगी लाइटों वो फ्लोरी सेंट होडिंग से जगमंगाया गया है गोर्तलब है कि पिछले बर्ष की भांती इस बर्ष भी भबे गनेश उत्सप का आयोजन के अचारा है जिसमें देशवर के नामी गिरा में गायक कलाकार प्रती दिन अपनी मनोहारी गायक की से लोगों को आननदित करेंगे साथ ही साथ भक्तों को दिपी जांकियों के माध्य से इश्वरी लीला का दर्शन भी करवाएंगे गनेश उत्सप कमेटी की सदस्य एवम नपम अध्यक्षा रुची कपूर ने बताय कि 2 सितंबर से 12 सितंबर तक आयोजन दुथी गनेश उत्सप में 2 सितंबर से 10 सितंबर तक प्रती दिन दोपहर 2 बजे से शाम 5 बजे तक स देश बर दूसरे राज्यों से आये प्रसित कलाकारों दारा भजन गायन भी मनमोहग जांकियों का मंचन किये जाएगा उन्होंने बताय कि गुजरात से कलाकारों की आई 35 सितंबर तक लोगों को भक्ती विबोर करेगी गनेश उत्सप का आरंब प्रते 10 बजे कलश यात्र तक आयुजित होगी तथा पुने गनेश पंडाल पंडोल रोड में आकर पूरी की गई उन्होंने बताय कि 12 सितंबर को गनपती का बिन्वा नदी के तर्ट पर विसर्जन किया जाएगा तथा उसी दिन विशाल भंडारे का आयुजिन भी किया जाएगा आज दित्य गनेश उससर पंडोल रोड बैनात में शुबह रम हो चुका है। आज सुबह इसका शुबह रम कलश यात्रा से हुआ। उसके बाद हमने शुबह यात्रा निकाली और इस वक्त हम सब इस पंडोल रोड बैनात के पंडाल में पहुंच चुके हैं। और ये सिल इसी तरह 10 दिन तक चलता रहेगा इन 10 दिनों में दुबहे 2 बजे से लेकर 5 बजे तक रामकथा का अयोजन किया दिया है और उसके बाद भजन संद्या जो कि 7 बजे से लेकर 10 बजे तक रात के 10 बजे तक चलती रहेगी और आपका खूम अनोरंजन किया जाएगा और इस कारेक्रम की जो विशेश बात है वो है गुजरात की टिंग जो कि यहां आगर आपका खूम अनोरंजन करेगी और मैं आप सभी कशित्र वासियों को आपको सत परिवार की सहीत अमंतर करना चाहती हूँ कि वो अपने परिवार के साथ इन सभी कारेक्रमों का खूब खूब भरपूर अनन्त उठाएं और मैं गनेश जी से यही प्रात्ना करूंगी और मनोकामना करूंगी कि आपकी घर में खूब खूशियां लाए और आपकी हर मनोकामना पूरी हो